Crazy Womania channel पे हूँ और आज के प्रोग्राम में मैं आप लोगों के लिए Simple Remedies लेकर आई हूँ। कुछ ऐसी रेमेडीज़ जो आप डेली लाइफ टू लाइफ में करेंगे और आपकी किस्मत आपको चमकती हुई नज़र आएगी। जी हाँ, कैसे, चलिए बात करते हैं उसके बारे में। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपके पास आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। पूरा डेट ऑफ बर्थ नहीं, खाली डेट होनी चाहिए। जैसे कि आप अगर 10 तारीख के बॉर्न हैं तो आपने उसको रिड्यूस करना है सिंगल डिजिट में और अपना नंबर निकालना है। आपका नंबर होगा 1। अगर आप 24th born हैं तो नंबर होगा 6। इसी तरह से 27 नंबर होगा 9, 2 + 7। इस तरह से आप अपने नंबर निकाल लेंगे और नंबर 1 से लेके नंबर 9 में आपका कौन सा नंबर है और उस नंबर के अकॉर्डिंगली बताए हुए मेरे टिप्स को अगर आप डेली करेंगे तो आपकी किस्मत आपको चमकती हुई नज़र आएगी। सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर 1 वालों के लिए। नंबर 1 वाले वो सूर्य से गवर्न होते हैं, उनके ऊपर सूर्य देव की खास कृपा होती है। लेकिन सूर्यदेव जितनी कृपा देते हैं उतना डोमिनेंस भी देते हैं। तो आप क्या करें जिससे कि आपका जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं वो हाईलाइट हो और आपकी किस्मत चमकने लगे। नंबर 1 वाले अगर रोज़ नियमित रूप से सूर्य को जल चढ़ाते हैं, यानी 7:30 से पहले सुबह, जी हाँ, नहाकर 7:30 से पहले, इतना नियम तो आपको बांधना ही पड़ेगा ना अगर आप अपनी किस्मत चमकाना चाहते हैं तो। सूर्य को अगर आप नियमित रूप से 7:30 से पहले जल चढ़ाते हैं और लाल रंग का धागा आप अपने बाजुओं पे बांध के रखते हैं तो आपकी किस्मत चमकने लगेगी। नंबर 2 की बात करते हैं। नंबर 2 वालों पे चंद्रमा की कृपा होती है, चंद्रमा से गवर्न होते हैं। चंद्रमा कौन है? मन का कारक है और माँ का कारक है। तो माँ से तो हर कोई रिश्ता अपना अच्छा रखता है, लेकिन अगर आप उनकी बात ज़्यादा सुनते नहीं हैं और उनसे बहुत बहस करते हैं तो आप उनकी सुनना शुरू कर दीजिए, क्योंकि माँ की सलाह लेकर अगर नंबर 2 वाले जितने काम करेंगे उतने बेनिफिट उनको उनकी लाइफ में मिलेंगे। और साथ ही साथ अगर आप सोमवार के दिन सफ़ेद चीज़ का दान करेंगे तो आपको उसके बेनिफिट्स मिलेंगे। और मेडिटेशन, नंबर 2 वालों को मेडिटेशन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है। जितना मन आपका शांत रहेगा उतनी किस्मत आपकी चमकेगी। नंबर 3 की बात करते हैं। नंबर 3 जो है वो जुपिटर का होता है, बृहस्पति देव का, जिसको हम हिंदी में गुरु भी कहते हैं। गुरु हमारा टीचिंग से रिलेटेड होता है, शिक्षा से रिलेटेड होता है, पावर, वेल्थ, मैरिज, इन सब चीज़ों से रिलेटेड होता है। तो गुरु को अगर आप अपना सही करना चाहते हैं और अपनी किस्मत चमकाना चाहते हैं तो थर्सडे के दिन स्पेशली अगर आप चंदन का या केसर का तिलक माथे पे ठीक बिंदी वाली जगह पे अगर आप लगाते हैं तो आपकी किस्मत चमकेगी। और साथ ही साथ थर्सडे के दिन अगर आप बनानास का या पीली चीज़ का दान करते हैं तो भी आपको अपनी किस्मत चमकती हुई नजर आएगी।
नंबर 4 की अगर हम बात करें, नंबर 4 वाले यूँ तो राहु से गवर्न होते हैं, मगर राहु जब फेवर करता है तो आपको स्टेबिलिटी भी देता है। तो अगर आप नंबर 4 बॉर्न हैं तो आप जितना फॉरेन असाइनमेंट्स पे कंसंट्रेट करेंगे, यानी कि बाहर के देशों पे, या अगर आप जॉब में भी हैं तो आप जितना इंटरनेशनल असाइनमेंट्स पे आप कंसंट्रेट करते हैं उतना आपकी किस्मत आपको चमकती हुई नज़र आएगी और उतना आपको लाइफ में बेनिफिट्स मिलेंगे। नंबर 4 वाले और क्या कर सकते हैं? नंबर 4 वाले अगर अपने घर में ब्लैक डॉग पालते हैं या अगर घर में पाल नहीं रहे हैं तो भी ब्लैक डॉग की सेवा करते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा लाइफ में बेनिफिट्स होंगे और किस्मत में एकदम इजाफा नज़र आएगा। नंबर 5 की बात करते हैं। नंबर 5 यानी कि बुध, नॉलेज का, विजडम का। नंबर 5 अगर आप बॉर्न हैं, यानी कि अगर आप 23 तारीख की बॉर्न हैं, 5 को बॉर्न हैं, तो आप क्या करें जिससे कि आपको आपकी किस्मत चमकती हुई नज़र आए? बहुत आसान उपाय है। सुबह सुबह, खास करके सुबह के टाइम पे अगर आप नंगे पैर ठंडी हरी घास पे घूमते हैं तो आप देखेंगे आपकी किस्मत कितनी जल्दी चमकनी शुरू हो गई। हरे रंग का अगर आप इस्तेमाल करते हैं पहनने में और ग्रीन वेजिटेबल्स को बहुत ज़्यादा खाते हैं, पानी बहुत ज़्यादा पीते हैं, तो आपका ऑरा भी क्लीन होगा और आपको आपकी किस्मत इतनी तेज़ी से चमकती हुई नज़र आएगी कि आपको हैरानी होगी कि इतने सिंपल से टिप से कैसे मेरा फ़ायदा हो रहा है। नंबर 6 की बात करते हैं। नंबर 6 वीनस प्रधान होता है और नंबर 6 वालों को तो जैसे कहते हैं ना कि डेस्टिनी में मिला है, लिख कर मिला है कि उनको फेम, मनी, लग्जरी सब कुछ मिलेगा। लेकिन अगर आप नंबर 6 हैं और आपको ये सब नहीं मिल रहा तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं इविल वाइब्रेशंस आपके लाइफ में क्लैश कर रही हैं। कैसे दूर करें? बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। फ्राइडे के फास्ट अगर आप रख सकते हैं बहुत अच्छी बात है। अगर आप नहीं रख सकते हैं तो फ्राइडे के दिन सुबह गरीब बच्चों को, जो छोटे गरीब बच्चे होते हैं, खास करके गरीब लड़कियों को कुछ खाना खिला देते हैं, कुछ भी लेकर खिला देते हैं, वो आपकी किस्मत को चमकाने के काम आएगा। ध्यान रहे, उन्हें पैसे नहीं देने हैं, खाने को देना है, खाना खिलाना है। और पिंक और रेड कलर का पहनने में आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप पिंक रंग के या रेड कलर के फ्रेश फ्लावर्स, आर्टिफिशियल नहीं, फ्रेश फ्लावर्स भी अपने घर में लगा सकते हैं और उनको सूखने से पहले आपको उन्हें रिप्लेस करना है। मुरझाए हुए फूल कभी भी घर में नहीं लगाने चाहिए। नंबर 7 की बात करते हैं। नंबर 7 वालों के लिए तो आसान भी है और थोड़ा टफ भी है। आसान इसलिए कि अगर आप ऑलरेडी स्पिरिचुअलिटी को मानते हैं, कोई स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करते हैं, आपको ध्यान लगाना पसंद है, आपको नेचर के साथ टाइम स्पेंड करना पसंद है, तो आपके लिए कुछ खास करने की ज़रूरत नहीं है, बस यही आपको अपनी लाइफ में करना है। लेकिन अगर आपको ये सब नहीं पसंद है, शुरू कर दीजिए इसमें रुचि लेना कि जी हाँ, क्योंकि जितना ज़्यादा आप नेचर के साथ टाइम स्पेंड करेंगे, जितना ज़्यादा आप स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करेंगे, यानी कि रेकी हुई, योगा हुआ, मेडिटेशन हुआ, कोई भी ऐसी प्रैक्टिस अगर आप करते हैं तो वो आपकी किस्मत को बहुत चमकाएगा और आपके रास्ते में आ रही सभी मुसीबतों को काटेगा।
नंबर 8 यूँ तो शनि का होता है और शनि का नाम आते ही सब डर जाते हैं, लेकिन नंबर 8 कर्मों का प्लैनेट है। इसके लिए आप कुछ करें या ना करें, अपने कर्म आपको सही रखने ज़रूरी हैं। किसी के साथ चीटिंग मत करिए, किसी को बिट्रे मत कीजिए, किसी को धोखा मत दीजिए, किसी का पैसा मत रखिए, पर नारी पर पुरुष से संबंध मत बनाइए, अल्कोहल मत लीजिए और सात्विक और अच्छा जीवन जीजिए। सात्विक नहीं भी जी रहे हैं, राजसिक भी जी रहे हैं, लेकिन इन चीज़ों से खासकर आपको बचने की ज़रूरत है, क्योंकि सैटर्न और ये दोनों दुश्मन हैं आपस में। अगर आप इन हैबिट्स की तरफ जा रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको कोई नहीं बचा सकता, और अगर आप इन हैबिट्स को नहीं अपना रहे हैं तो आपकी किस्मत दिन पे दिन चमकती जाएगी और 8 नंबर के होने के बावजूद भी आप पूरी दुनिया में राज कर सकते हैं। जी हाँ, हमारे प्राइम मिनिस्टर भी 8 नंबर बॉर्न हैं। तो नंबर 9 की बात करते हैं। नंबर 9 बहुत ही सेक्रेड नंबर है, मंगल से भी रिलेटेड होता है, लेकिन हमारे वैदिक में भी इसको बहुत सेक्रेड माना गया है। कहते हैं कि नंबर 9 किसी के लिए अनलक्की नहीं होता एक्सेप्ट फ्यू। तो अगर आप नंबर 9 बॉर्न हैं, ह्यूमैनिटी को अपना मेंटेन करिए, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव मत होइए और ह्यूमैनिटी करने के साथ साथ ये ध्यान रखिए कि किसी पे आंख मूंद के विश्वास नहीं करना, क्योंकि नंबर 9 वाले बहुत ज़्यादा प्रोन होते हैं ऐसे लोग अट्रैक्ट करने के लिए जो उनको बिट्रे कर दें। तो खुली आंख से और खुले दिमाग से काम करिए। नंबर 9 वाले अगर लाल रंग का धागा अपने बाजू पे बांधते हैं, हर मंगलवार को नियमित रूप से हनुमान चालीसा का जाप करते हैं, तो उनकी किस्मत को बढ़ने से और चमकने से कोई नहीं रोक सकता। मुझे बताना मत भूलिएगा कि आपको ये टिप्स कैसे लगे। इनको आजमाना आज से ही शुरू कर दीजिए। और हाँ, क्रेजी वुमेनिया को सब्सक्राइब।